Question number 17, the base of an isosceles triangle is 48 centimetre and one of its equal side is 30 centimetre. Find the area of triangle. देखिए सबसे पहले आप समझिए isosceles triangle क्या होता है। एक ऐसा ट्राइंगल जिसकी दो साइड इक्वल हों उसको बोलते हैं हम isosceles triangle. मान लो ये दोनों इक्वल साइड्स हैं और उसमें ये कह रहा है हमसे कि बेस जो है, तो बेस होता है ये, तो बेस जो है वो दे रखा है 48 सेंटीमीटर और कह रहा है उसकी इक्वल साइड्स हैं वो कितनी है 30 सेंटीमीटर। तो अगर ये 30 सेंटीमीटर है तो ये भी 30 सेंटीमीटर होगी। अब आपसे पूछ रहा है कि इसका एरिया क्या होगा, तो आप क्या करें, सॉल्यूशन, ए की वैल्यू 30, बी की वैल्यू 30 और सी की वैल्यू 48 सेंटीमीटर। तो अब आप क्या करें, इसका सेमी पेरीमीटर निकाल लें। तो S equals to one upon two A plus B plus C, one upon two ऐसे ही रहा, ए की वैल्यू 30 है, बी की वैल्यू 30 है और सी की वैल्यू 48 है। सबको प्लस किया हमने तो कितना आया 8 और 10, कट किया तो 54, तो कितना आ गया 54 सेंटीमीटर। ये क्या आया हमारा एस का वैल्यू। अब हमें निकालना था एरिया, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला क्या है, square root S, S minus A, S minus B और S minus C. Value put करते हैं हम, एस की वैल्यू हमने निकाली थी 54, तो 54 माइनस ए, ए कितना है 30, फिर 54 माइनस फिर से 30, ये बी की वैल्यू है, और फिर 54 माइनस 48। आगे सॉल्व करते हैं ब्रैकेट पहले, तो 54 ऐसे ही रहा, इसमें से इसको माइनस किया तो कितना बचा 4 2, इसको भी 24 और ये 6। प्राइम फैक्टर्स लेते हैं हम 54 के, तो 54 के फैक्टर लोगे तो 2 से 27, 3 नाइन ज़ा, 3 थ्री ज़ा और 3 वन ज़ा। 24 के लोगे तो 2 से 12, 2 से 6, 2 से 3, 3 से 1 और 6 के तो आप जानते ही हैं। तो आप इसको क्या लिखेंगे 54 को 2 into three into three into three और 24 के 2 into two into two into three और फिर एक बार और लिखना पड़ेगा क्योंकि एक और 24 है, तो 2 into two into two into three और 6 के क्या आएंगे 2 इंटू थ्री। ठीक है, अब हमें पेयर बनाकर बाहर निकालना है इसको, तो कितने 2 हैं काउंट करो आप, 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 4 बार जो है 2 आएगा।
और थ्री कितने बार है? One two three four five six, तो थ्री बार थ्री आएगा। मल्टीप्लाई करते हैं इनको, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, थ्री जा फोर्टी एट और फोर्टी एट और ये नाइन, तो फोर्टी एट नाइन जा टू सेवन फोर्टी थ्री, तो कितना आया? Four hundred thirty two centimetre square. यही हमारा क्या है? एरिया। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।